आप सभी का बाला की रोसोई में स्वागत है आज की रेस्पी है फ्राइड इडली बनाना तो आए बनाते हैं फ्राइड इडली मिन्नी इडली बनाने के लिए ये हमने इडली का सांचा लिया है ये बहुत ही छोटी वली सांचा है और ये हमने एक सिमला मिर्चली है इसको हमने बारी कट कर लिया है थोड़े से गोबी का फूल लिया है इसको भी बारी कट कर लिया है और एक गाजरली है इसको भी बारी कट कर लिया है और एक ही हमने प्याज लिया है इसको भी हमने बारी कट कर लिया है दो तीम से चार चम्मच हमने कैचप सोस ली है आधा चम्मच हमने सरसो के दाने लिये है चुथाई चम्मच हमने काली मिर्च और चुथाई चम्मच हमने नमक लिया है और चुथाई चम्मच हमने लाल मिर्ची पॉड़र लिया है एक कप हमने लसी ली है और एक कटोरी हमने सूजी ली है तो आईए बनाते हैं मिन्नी इडली एक बाउल लिया है और इसमें मैं सूजी डाल दूँगी और साथ ही मैंने ये लसी ली है मैं लसी से इसका पेश्ट तियार करूँगी चुथाई चम्मच में इस पेश्ट के अंदर नमग डालूँगी और इसे मिक्स करूँगी थोड़ा समय इसके अंदर पाने डालूँगी मैं तीन से चार चम्मच इसमें पानी एड़ कर रही हूँ और ये हमारा पेश्ट अच्छे से गुल कर तियार हो चुका है इसे मैं तो से तीन मिनट के लिए एक सैड में रख दूँगी ये मैंने एक बरतन लिया है और गैस को मैंने ओन कर दिया है इसमें मैं एक कप पानी डालूँगी ये हमने देड़ कप के आसपास पानी डाल दिया है इसमें पानी को पोईल होने दूँगी और मैं ये इडली स्पेंड के सांचे में ओईल लगा लूँगी मैं ओईल को उंगली की मदश से लगाऊंगी इसी परकार से मैं अपने तीनों सांचों में अच्छे से ओईल लगा लूँगी ये हमारे सांचे में ओईल लग कर तियार हो चुके हैं और ये हमारा पेश्ट फूल कर तियार हो गया है ये मैंने इनू का पैकिट लिया है मैं इसमें से चुथाई हिस्सा मैं इसमें इनू डालूँगी ये मैंने चुथाई हिस्सा इनू डाल दिया है इसमें और इसे अच्छे से मीक्स कर लूँगी मैं अब मैं एक छोटे चम्मच की मदस से इडली स्टेंड में ये पेश्ट डालूंगी ये हमारे सांचे में पेश्ट भर कर त्यार कर लिया है इसी परकार से मैं दोनों सांचों में भी पेश्ट डाल कर त्यार कर लूँगी और ये हमारे सांचे में पेश्ट भर कर त्यार हो चुका है और इदर हमारा पानी भी बोईल हो चुका है अब मैं इसे स्टैंड को इस बरतन के अंदर रख दिया है मैंने और इसे मिनट के दस मिनट के लिए पकने दूँगी भाप में जब तक ये हमारी इडली बोईल होती है तब तक हम इस ये मसाला बना कर तियार कर लेते हैं ये मैंने सोस पैन लिया है अब ओईल डालूँगी मैंने इसमें दो चमच ओईल डाले हैं ओईल हमारा गरम हो चुका है अब मैं इसमें सरसोके दाने डाल दूँगी सरसोके दाने हमारे चटक चुके हैं अब इसमें में ये प्याल दा मुड़ी प्याज के साथ ही मैं ये काजर गोबी और ये चिम्ला में पिताल दूँगी अब मैं इसमें ये मसारे डाल दूँगी अब मैं इसमें ये मसारे डाल दूँगी और इसे मैं एक मिनट के लिए ढख कर पकने दूँगी हमारे इडलियों को दस से पंद्रा मिन्ट हो चुके हैं अब मैं इसे खोल के देखूंगी और ये देखो कितने अच्छे से बनकर त्यार हुई है मैं एक चापू की मदस से दिखाऊंगी ये देखो कितने साफ से चाकू आया है अब मैं कपड़े की मदस से इस इडलि स्टैंड को बहार निकाल लूँगी और अब मैं इसे खोलूँगी ये देखो कितने बड़िया से बनी है हमारी इडलिया और अब मैं इन्हें एक प्लेट में निकाल लूँगी ये कितनी सोफ्ट बन कर तियार हुई है ये हमारी सारी इडलिया निकल के तियार हो चुकी है ये देखने में कितनी सोफ्ट बन कर तियार हुई है और इदर हम अपनी सबजियां चैक कर लेते हैं और ये हमारी सबजी अच्छे से बुन चुकी है इसे हमें और जादा नहीं बुनना है अब मैं इसमें ये कैचप सोफ डाल दूगी और इसे अच्छे से मिस्ट कर दूँगी साथ ही मैं ये किलियां डाल दूगी जो मैं प्रियार की है इसे अच्छे से मिक्स करूँगी फिर से मैं एक मिनट के लिए फिर से ढपके पकने दूँगी तो आईए चैप करते हैं ये हमारी इडलियां बनकर त्यार हो चुकी है गैस को मैं बंद कर लूँगी एक बाउल में सर्व कर लूँगी मैं ये हमारी इडली बनकर त्यार हो चुकी है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शियर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद